हेलो फ्रेंड्स, आज हम बनाएँगे पालक पनीर। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। पालक पनीर के लिए पहले से ही मैंने पालक की ग्रेवी बना के रखी है। आप चाहे तो मेरे इस चैनल पर देख सकते हैं। आज मैंने लिए हांडी तो हम आज बनाएँगे हांडी पालक पनीर। तो सबसे पहले मैं इसमें थ्री टीस्पून ऑयल डाल दूँगी और इसी के साथ मैं इसमें एक तेज पत्ता डालूँगी और थोड़ा सा हम इसमें जीरा डाल देंगे। तो जीरा अपना अच्छे से भून चुका है तो मैंने 10 से 12 कलियाँ लहसुन के लिए इसे बारीक बारीक काट लिया है। अब हमें इसे अच्छे से फ्राई करना है जब तक कि ये गोल्डन कलर का ना हो जाए। तो ये देखिए, मैं इसे फ्राई कर रही हूँ इस तरह। तो ये देखिए, ये अपना गोल्डन फ्राई जैसा हो गया है। अब मैंने एक प्याज काट के रखा है बारीक तो अब हम इसे भी अच्छे से भून लेंगे। और थोड़ा सा इसका भी कलर अगर सुनहरा हो जाएगा जब तक हम इसे भूनेंगे। और ये हांडी पनीर इतनी टेस्टी बनी है, आप एक बार ज़रूर इस हांडी में ये पालक पनीर बना के देखना, आपको बहुत टेस्टी लगेगा। तो ये देखिए, ये थोड़ा सा अच्छे से भून चुका है और थोड़ा गोल्डन कलर का भी हो गया, लाइट कलर का। तो अब हम इसमें पालक की ग्रेवी डाल देंगे। ये आपको दिख रहा होगा कि मैंने दोनों को अच्छे से फ्राई होने दिया। लहसुन अपना गोल्डन कलर का हो गया, प्याज अपना हल्का सा सुनहरा कलर का हो गया। अब मैंने इसमें पालक की ग्रेवी डाल दी है। तो अब हम इसे अच्छे से भून लेंगे। ये देखिए, और मैंने इसमें स्वाद अनुसार नमक डाल दिया है। हाफ़ टी स्पून मैंने हल्दी पाउडर डाली है। वन टीस्पून मैंने सूखा धनिया पाउडर और ये वन टीस्पून मैंने लाल मिर्च पाउडर, हाफ़ टी स्पून मैंने गरम मसाला डाला है। अब सब चीज़ों को हम पालक के अंदर अच्छे से मिक्स कर लेंगे इस तरह। तो पालक की ग्रेवी बनाते समय मैंने इसमें एक टमाटर डाल दिया था। तो इस तरह अपनी पालक ग्रेवी बनके एकदम रेडी हो गई है। अब हम इसमें पनीर डालेंगे। सबसे पहले मैं इसमें आधा कप दही डाल रही हूँ। दही से क्या होगा, इसका टेस्ट और अच्छा बढ़ेगा। तो सबसे पहले मैंने इसमें आधा कप दही डाल दिया है। अब हम इसे भी अच्छे से पका लेंगे।
और इसकी खुशबू इतनी अच्छी आ रही है कि पूरा मेरा किचन एकदम अच्छे से महक चुका है। तो ये देखिए, अपनी पालक की ग्रेवी बनके एकदम रेडी हो गई है। अब मैंने इसमें पनीर के क्यूब्स डाल दिए हैं। मैंने इसे फ्राई नहीं करा। अगर आप चाहें तो इसे पनीर को फ्राई कर सकते हैं, पर मैंने पनीर को इसी तरह रखा है। अब हम इसे पनीर और पालक की ग्रेवी को अच्छे से इसमें मिक्स कर देंगे। तो ये देखिए, अपनी पालक पनीर बनके एकदम रेडी हो गई है। तो अब मैं इसे कढ़ाई में डाल के बताती हूँ। सबसे पहले हम इसका एक तड़का तैयार कर लेंगे। तो मैं इसमें ये घी डाल रही हूँ। मैंने इसमें टू स्पून घी डाला है। आप घी की जगह ऑयल भी डाल सकते हैं, पर घी से इसका टेस्ट और ज़्यादा बढ़ेगा। अब मैंने घी को अच्छे से गर्म कर लिया है। अब मैंने इसमें तीन से चार लहसुन की कलियाँ छोटी छोटी बारीक काट के रखी थी। तो अब तो अब इसे भी हम अच्छे से फ्राई कर लेंगे। और ये मैंने आठ से दस काजू लिए हैं जो इसको दो पीस में कर लें, इसे भी हम थोड़ा सा फ्राई कर लेंगे। तो ये देखिए अपने काजू और लहसुन अच्छे से फ्राई हो गए हैं। और इसमें मैंने एक मिर्ची बिल्कुल बारीक बारीक काट के रखी थी। तो अब मैं इसे इसे भी थोड़ा सा भून लूँगी इस तरह। तो ये देखिए अपना तड़का एकदम रेडी हो गया है। तो अब हम इसमें, मैंने गैस को ऑफ़ कर दिया है। अब गैस को ऑफ़ करने के बाद इसमें हम हाफ़ टी स्पून लाल मिर्च पाउडर डाल देंगे, जिससे इसका कलर और इसका टेस्ट और अच्छा बढ़ेगा। तो ये देखिए मैंने गैस को ऑफ़ करने के बाद ही डाला है, नहीं तो अपनी मिर्ची इस घी के अंदर जल जाएगी। तो हमें ये मिर्ची डालने से पहले गैस को ऑफ़ करना है। और इधर मैंने पालक पनीर को एक कढ़ाई में डाल के रखा है। अब मैंने इसमें सारा तड़का डाल दिया है। तो ये देखिए, अपना पालक पनीर बनके एकदम रेडी हो गया है। अब आप देख सकते हैं, मैं आपको इसे इस तरह बता रही हूँ। ये देखिए, है ना लाजवाब पालक पनीर। एक बार आप घर पे ज़रूर इस recipe से बना के देखिए, और वो भी हांडी में। आप इसका टेस्ट और दो गुना बढ़ेगा। जिस हम बर्तन में बनाते हैं उससे हटके ये जो आप हांडी में बनाते हैं उसका अलग ही टेस्ट का मज़ा आता है। ये मेरी पालक पनीर बनके एकदम रेडी हो गई है। तो आप एक बार घर पे ज़रूर ट्राई करना। वीडियो पसंद आए तो लाइक, सब्सक्राइब, कमेंट देना ना भूलें। Thank you.